हेलो, इस वीडियो में हम ये सीखेंगे कि choose function क्या होता है। तो choose function का मतलब ये होता है, जैसे ये हमारे पास ये डेटा दिया गया है, इस डेटा में हम कुछ भी चूज़ करना चाहते हैं तो ये काम हम choose function के ज़रिए कर सकते हैं। तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे फार्मूला टैब पे जाएंगे। फार्मूला टैब पे जाने के बाद यहाँ पे लुकअप एंड रेफरेंस के मोर बटन पे क्लिक करेंगे और मोर बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे चूज़ पे क्लिक करेंगे। लेकिन ये काम करने से पहले हमें क्या करना पड़ेगा, जहाँ पे हमें रिज़ल्ट चाहिए वहाँ पे हम क्लिक करेंगे। तो सपोज़ करो हमें ये जी कॉलम है और ये टू रो है, यहाँ पे रिज़ल्ट चाहिए, यहाँ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे लुकअप एंड रेफरेंस के मोर बटन पे क्लिक करेंगे और चूज़ पे क्लिक करेंगे। तो चूज़ पे क्लिक करने के बाद ये function आर्गूमेंट डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद सबसे पहले यहाँ पे दिए गया है इंडेक्स नंबर। तो इंडेक्स नंबर यहाँ पे हम भरेंगे, तो जहाँ पे हम इंडेक्स नंबर भरेंगे इसके आगे यहाँ पे रिज़ल्ट आएगा। तो यहाँ पे सपोज करो हमें इंडेक्स नंबर ये भरना है, ये एफ कॉलम है और ये टू रो है। यहाँ पे हमने इसको इंडेक्स नंबर इस सेल को माना, ये एफ टू, ये एफ टू यहाँ पे आ गया, ये देखो यहाँ पे एफ टू आ गया। एफ टू आने के बाद हम यहाँ पे वैल्यू वन ये भरेंगे। इसको करने के लिए हम वैल्यू वन यहाँ पे कर्सर रखेंगे, ये देखो कर्सर रखा। कर्सर रखने के बाद यहाँ पे जनवरी यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये सेल नेम आ जाएगा सी टू। तो सी टू वैल्यू वन पे हमने सी टू भरा है। सी टू मतलब जब हम यहाँ पे वन भरेंगे तो ये जो है हमें यहाँ पे जनवरी यहाँ पे रिजल्ट शो करेगा। वैल्यू टू यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करने के बाद वैल्यू टू हम इसको मानेंगे तो ये वैल्यू टू आ गया। इसके बाद वैल्यू थ्री, तो वैल्यू थ्री पे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और ये देखो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये वैल्यू थ्री है। इसके बाद वैल्यू फोर यहाँ पे क्लिक करेंगे और वैल्यू फोर ये है। वैल्यू फोर भरने के बाद ये स्क्रॉल बार हम नीचे करेंगे, ये देखो नीचे किया। इसके बाद यहाँ पे वैल्यू फाइव, तो वैल्यू फाइव हमने यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद ये कर्सर यहाँ पे आ जाएगा और वैल्यू फाइव जो है यहाँ पे मई यहाँ पे क्लिक किया, ये वैल्यू फाइव यहाँ पे ये सेल नेम आ गया। इसके बाद वैल्यू सिक्स यहाँ पे क्लिक किया और वैल्यू सिक्स पे हमने यहाँ पे जून पे क्लिक किया। इसके बाद आगे फिर ये स्क्रॉल इसको ऊपर करेंगे, ये स्क्रॉल बार ऊपर की। इसके बाद यहाँ पे वैल्यू सेवन पे यहाँ पे क्लिक करेंगे और वैल्यू सेवन पे ये जुलाई, इसके बाद वैल्यू एट पे ये अगस्त, इसके बाद वैल्यू नाइन पे ये सितंबर। इसके बाद इसी तरह हम यहाँ पे सारी वैल्यूज़ भरेंगे। ये वैल्यू टेन, वैल्यू टेन पे आया अक्टूबर, इसके बाद वैल्यू इलेवन पे हम यहाँ पे नवंबर, इसके बाद यहाँ पे लास्ट पे ये दिसंबर यहाँ पे भरेंगे। तो वैल्यू ये हमने सभी वैल्यू यहाँ से जनवरी से लेके दिसंबर तक यहाँ पे भर दी। भरने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ये देखो ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे इंडेक्स नंबर, ये इंडेक्स नंबर हम यहाँ पे भरेंगे। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे भरेंगे वन, ये देखो वन भरा। जब हम यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे, ये देखो एंटर प्रेस किया तो यहाँ पे जनवरी आ गया। जैसे हम यहाँ पे टू भरेंगे, ये देखो टू, तो ये आउटपुट आ जाएगी। अगर हम यहाँ पे थ्री भरेंगे तो ये आ जाएगा, मार्च आ जाएगा। अगर हम यहाँ पे फोर भरेंगे तो ये अप्रैल, अगर फाइव भरेंगे तो ये मई, इसके बाद सिक्स, तो ये देखो अगर हम यहाँ पे सेवन भरेंगे तो ये देखो ये आउटपुट आ गई। अगर हम यहाँ पे एट भरेंगे तो ये आ जाएगा, अगस्त आ जाएगा। नाइन, तो ये देखो सितंबर, इसके बाद टेन, इसके बाद ये देखो अक्टूबर, इसके बाद यहाँ पे इलेवन, तो ये नवंबर, इसके बाद ये ट्वेल्व और ये आ गया दिसंबर। अगर हम यहाँ पे choose function को ये मार्क्स दिए गए हैं इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पे मिटाएंगे। ये देखो डिलीट किया। डिलीट करने के बाद इसके बाद मार्क्स में हम यहाँ पे choose function अप्लाई करेंगे। तो जहाँ पे हमें रिजल्ट चाहिए वहाँ पे हम क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ पे फार्मूला लगाएंगे इक्वल टू, इक्वल टू के बाद यहाँ पे लिखेंगे चूज़। ये चूज़ यहाँ पे नीचे आ जाएगा, यहाँ पे डबल क्लिक किया, यहाँ पे चूज़ आ गया। इसके बाद इंडेक्स नंबर, तो इंडेक्स नंबर हम किसको मानेंगे, जैसे हमने इंडेक्स नंबर जो है ये लेना है एफ टू, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो एफ टू यहाँ पे आ जाएगा, ये इंडेक्स नंबर है। इंडेक्स नंबर के बाद यहाँ पे दिया गया है वैल्यू वन, वैल्यू टू और इसी तरह आगे ये चली हुई है। तो वैल्यू वन हमने किसको मानना है, इसके बाद कोमा लगाया, तो वैल्यू वन हम यहाँ पे 88 को रखेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, ये ई टू आ गया है। यहाँ पे ये जो ई टू है इसको हमने वैल्यू वन यहाँ पे रखा। इसके बाद फिर कोमा लगाया, वैल्यू टू पे हम ये 45 ये रखेंगे। इसके बाद वैल्यू कोमा लगाया, वैल्यू थ्री पे ये 59 रखेंगे। इसके बाद फिर कोमा, फिर वैल्यू फोर पे इसको रखेंगे। इसी तरह हम आगे कोमा लगा के ये वैल्यूज़ आगे रखते जाएंगे। ये देखो ये सारी वैल्यू हमने यहाँ पे रख दी। इसके बाद यहाँ पे ब्रैकेट को बंद करेंगे। बंद करने के बाद यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे सपोज करो हमें वैल्यू टू ये भरा तो वैल्यू टू पे क्या है, ये देखो वैल्यू टू पे हमने ये फोर्टी फाइव ये रखा था तो ये रिज़ल्ट में यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे टू लिखा, लिखने के बाद एंटर प्रेस किया तो ये देखो यहाँ पे चूज़ होके यहाँ पे फोर्टी फाइव आ गया। अगर इसी तरह ये सिक्स नंबर पे हमने ये फिफ्टी सिक्स रखा हुआ है तो यहाँ पे हम सिक्स भरेंगे, ये सिक्स भरा, इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो फिफ्टी सिक्स आ जाएगा। इसी तरह हम ये चेक करना चाहते हैं कि नाइन्टी वन ये टेन नंबर पे क्या लिखा हुआ है, तो यहाँ पे ये चूज़ करके अपने आप ही यहाँ पे रिज़ल्ट में आ जाएगा। ये देखो टेन, यहाँ पे टेन भरा, एंटर प्रेस किया तो टेन नंबर पे ये देखो टेन नंबर पे ये नाइन्टी वन ये यहाँ पे आ जाएगा। तो इस तरह से choose function के ज़रिए हम किसी भी वैल्यूज़ को चूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने choose function के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।